मैं हूं Islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. C double A, N R C और एन पी आर को लेकर जिस तरह से पूरे भारत में घमासान मचा हुआ है, शाहीन बाग में इस कानून को लेकर महिलाएं प्रोटेस्ट कर रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं शाहीन बाग को अब हटाने की बात सामने आ रही है। जिस तरह से शाहीन बाग में गोली चली, वहां पर हिंदू संगठन प्रोटेस्ट कर रहा है कि रास्ता खाली कराया जाए, लेकिन इसके बावजूद कहीं ना कहीं जो है महिलाएं इस कानून के विरोध में अभी भी वहां डटी हुई हैं। जिस तरह से अनुराग ठाकुर का बयान आता है कि गद्दारों को गोली मारो, उसके बाद गोलियां चलती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अब जो है इस पूरे मामले में अब दिल्ली का जो चुनाव है उसे जोड़कर देखा जा रहा है। कहीं ना कहीं शाहीन बाग को हिंदू मुस्लिम का रंग दिया जा रहा है, कहीं ना कहीं राजनीतिक रंग दिया जा रहा है। मगर हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है एनसीपी के महाराष्ट्र प्रदेश के महासचिव सैयद अली अशरफ भाई साहब। हम उन्हीं से आज इस एनआरसी और CAA और एनपीआर पर बातचीत करेंगे कि आखिर जिस तरह से पूरे भारत में इस कानून को लेकर घमासान मचा हुआ है, तो क्या शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस की महाराष्ट्र में जिस तरह से सरकार है, क्या महाराष्ट्र में जो है CAA लागू होगा या नहीं होगा, इसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे। लेकिन सबसे पहले इनसे बात करते हैं दिल्ली का जो शाहीन बाग है, वहाँ पर जिस तरह से अनुराग ठाकुर का जो बयान आया था कि देश के गद्दारों को गोली मारो, उसके बाद वहाँ पर जो गोली चली, जामिया में चली, शाहीन बाग में चली, उसके बाद वहाँ के माहौल जो है ख़राब हुआ। सैयद अली भाई साहब, जिस तरह से ये इतने बड़े पद पर बैठा हुआ, संवैधानिक पद पर बैठा हुआ एक मंत्री जो है इस तरह का अब बयानबाजी करता है, तो ये कहाँ तक सही है? जो लोग हैं कहीं ना कहीं ऐसे बहकावे में भी आ जाते हैं।
देखिए, ऐसा है कि <clears throat> सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल ये है कि दिल्ली का चुनाव है। एक आप अनुराग ठाकुर की बात मत कीजिए कि गोली मारो, जिस तरीके के अनुराग ठाकुर ने बयान दिया है। इस मुल्क का गृह मंत्री बोलता है कि इतनी कस के बटन दबाओ कि शाहीन बाग में करंट जाए। कल तक मुस्लिम महिलाओं का ख्याल रखने वाले प्रधानमंत्री और गृह मंत्री आज उन मुस्लिम महिलाओं को करंट मरवा रहे हैं। एक मंत्री इनका बोल रहा है अनुराग ठाकुर कि गोली मारो, एक एमपी ये बोल रहा है कि समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्या-क्या बोल रहे हैं। लेकिन सबसे पहले मैं, अगर इनको देशभक्ति का इतना सवाल और चुनाव आयोग कायदे से कार्रवाई कर दे कि अगले 20 साल आप चुनाव नहीं लड़ोगे और सारी बातें इनकी खत्म हो जाएगी। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे चुनाव आयोग का ये सब then है कि वो 24 घंटे की नोटिस दे के छोड़ने का जो काम कर रहे हैं वो देश के अंदर इंतशार फैलाने का काम कर रहे हैं। और शाहीन बाग को इसलिए करंट लग रहा है इनको कि शाहीन बाग पूरी दुनिया के अंदर जालियनवाला बाग के बाद शाहीन वाला, शाहीन बाग का ही नाम आ रहा है। और महिलाओं ने ये बता दिया है पूरे देश को, पूरी दुनिया को। और शाहीन बाग में क्या मुसलमान औरतें बैठ रही हैं क्या? शाहीन बाग में हर तबके फिक्र के लोग आके बैठ रहे हैं, हर समाज के लोग बैठ रहे हैं, जो संविधान को जानते, जो संविधान में छेड़छाड़ की गई है उसको जानते, जानकार लोग बैठे हैं। तो अब ये दिल्ली का चुनाव है, दस दिन के बाद इस्लामुद्दीन भाई आप ये देखिएगा कि ये दस दिन के बाद इनको कहीं शाहीन बाग याद नहीं आएगा, न दिल्ली याद आएगी, ये बंगाल पहुंच जाएंगे, सीधे बंगाल पहुंचेंगे। तो ये इनको सत्ता में रहने की ललक है और हिंदू मुसलमान करके इनको सत्ता वो करना है। एयरलाइंस बेच रहे हैं, एक लाख छब्बीस हजार के लगभग आदमी जो है आउट हो रहा है। ये कौन है? हिंदू है, इनकी नौकरियां खत्म हो रही हैं। तो ये सिर्फ देश में बवंडर पैदा कर रहे हैं। और जब ऐसे लीडर्स इस देश में होंगे कि जो इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल करेंगे, तो चार छः लड़के, किसी भी कौम का लीडर अगर इस तरीके की बात करेगा तो चार छः नौजवान लड़के इस तरीके की हरकत करेंगे। मैं तो बोलता हूं अगर इसकी सीबीआई जांच करा दी जाए तो ये मालूम पड़ेगा ये कट्टा वट्टा ये जितना भी सब प्लान है ये सब बीजेपी के लोगों ने किया है। हुकूमत ही नहीं चला रहे। हुकूमत तो इस तरीके से चल रही है कि मुझे एक कहानी याद आती है कि एक मरतबा जंगल में चुनाव की ज़रूरत थी, तो बोले शेर ने बड़े दिन राज कर लिया, अब कुछ नया चुनाव करके कुछ नए लोगों को लाना चाहिए। बंदर को प्रधानमंत्री बना दिया गया जंगल का। अब जो प्रधानमंत्री बन गया तो जंगल के हालात बिगड़ गए। कहीं वो हो रही है तो पूरे लोग मीटिंग लिए कि भाई प्रधानमंत्री से मिलना चाहिए। तो प्रधानमंत्री को जब जाके बंदर को बताया गया कि भाई जंगल के अंदर हमले हो रहे हैं, जंगल के अंदर दूसरे जानवर चैन से जी नहीं पा रहे हैं, तो बंदर क्या करे? तो बंदर ये करता था कि एक पेड़ से दूसरे पेड़ पे कूदता था, दूसरे पेड़ से तीसरे पेड़ पे कूदता था। इसी तरीके से माहौल चल रहा है, इसी तरीके से सरकार चल रही है। पुलवामा में बात नहीं होती है, कश्मीर सौ दिन से बंद है।
अच्छा, पीएम नरेंद्र मोदी का जो है बयान आता है कि नोएडा से जो है जाने वाला दिल्ली रास्ता उसे बंद कर बंद किया गया है, शाहीन बाग का प्रोटेस्ट वहाँ हो रहा है। और ऐसे में अगर बात करें हम कश्मीर की, तो कश्मीर बंद पड़ा हुआ है, उसकी फ़िक्र नहीं है पीएम को। लेकिन जो अपने हक, अपने संविधान बचाने के लिए जो लड़ाई लड़ रही हैं महिलाएं, उन्हें टारगेट किया जा रहा है कि रास्ता बंद किए।
देखिए, ऐसा है कि इस पर ये प्रधानमंत्री के बारे में तो कुछ बोल ही नहीं जा सकता, क्योंकि कुछ भी बोल सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं। ये मुसलमान महिलाओं की रक्षा करने निकले थे, भाई बने थे। आज मुसलमान औरतें इतने दिन से वहाँ बैठी हुई हैं, आप भेजिए ना डेलीगेशन में, भेजिए। आपको इतनी फिक्र है कि क्या तकलीफ है मेरी बहन। मुल्क का कोई भी प्रधानमंत्री होता है, बीजेपी से हो या किसी से हो, लेकिन उसके मुल्क का ना, हम हिंदुस्तानी है ना, हम हिंदुस्तानी अपने मुल्क में अपने संविधान को लेके बैठे, राष्ट्र का झंडा लगा हुआ है, बाबा साहब अंबेडकर, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, फ्रीडम फाइटर्स की फोटो लगी हुई है। वहाँ कोई दीनी तकरीर नहीं है, दीनी जलसा नहीं हो रहा है, संविधान को बचाने की बात हो रही है।
तो कह रहे हैं कि संविधान को जो है आगे रख के जो है ये सब एक बस वो किया जा रहा है जो है, और ये जो है देशद्रोही है, ये है बीजेपी के तमाम नेता हैं जो इसी तरह के बयानबाजी दे रहे हैं कि गद्दार हैं, ऐसे हैं, वैसे हैं।
ऐसा है साहब, ऐसा ऐसा है कि बीजेपी के खिलाफ आप हो जाइए, आप कितने बड़े बड़े पंडित रहिए, आप शंकराचार्य हो जाइए, अगर बीजेपी के खिलाफ बोल दिए तो देशद्रोही। जिस तरीके से संविधान शब्द डिक्शनरी के अंदर दर्ज हो गया ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की, उसी तरीके से देशद्रोही शब्द भी दर्ज होने वाला है, क्योंकि इनके खिलाफ कुछ बोलो तो इनके पास खाली कुछ नहीं है। पाकिस्तान, इमरान खान और देशद्रोही। अरे बाबा, हमारी फौजें हैं, हमारी पुलिस है, क्यों नहीं देशद्रोहियों को पकड़ के एक साथ जेल में बंद कर देते या फांसी लगा देते? इनके खिलाफ बात करो तो देशद्रोही, और इनके फेवर में इनके लोग गोली मारो को गोली मार रहे हो भाई, इस मुल्क के नागरिक को गोली मारने की बात आप कर रहे हो जो अपने हक की बात करता है। तो ये इनका ढोंग सब खुल चुका है। पिछले पाँच साल में मनमोहन सिंह की सरकार की ओपनिंग हो चुकी है, नया कुछ इनके पास बचा नहीं है। सिर्फ देश का मिजाज हटाने के लिए, भुखमरी, नौकरी, ये सारी चीज़ों से हटाने के लिए बजट देख लिया आपने क्या बजट आया है। तो ये हटाने के लिए सिर्फ जो है, देखिए इनकी पहली कोशिश ये थी, और ये सब लाएंगे, हिंदू मुसलमान दंगे होंगे, हिंदू मुसलमान दंगे हो जाएंगे, पोलराइजेशन बड़ा हो जाएगा, हम चुनाव जीतते जाएंगे। लेकिन वारे मेरा भारत कि हिंदू मुसलमान एक हो गए, जो थोड़ा बहुत गैप था वो भी करीब हो गए, और ये चीज़ को बताने लगे कि हम अशफाकुल्ला और बिस्मिल के लोग हैं, मैं ना। तो ये इनकी अब नहीं चल पा रही है, इनके समझ में नहीं आ रहा है कि अभी क्या करें।
तो इस तरह से दिल्ली में जो अनुराग ठाकुर है उनके ऊपर तो चुनाव आयोग ने बैन लगाया प्रचार के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं जो योगी आदित्यनाथ हैं उनके भी बयान कुछ कम नहीं है। जो शाहीन बाग है उसको लेकर पाकिस्तान से तुलना और जो है महिलाओं को आगे करना, पुरुष घर में बैठे, ऐसे तमाम तरह के जो उनके विवादित बयान हैं, तो क्या चुनाव आयोग को जो है सीएम पर भी एक्शन लेना चाहिए या नहीं?
देखिए ऐसा है कि अगर चुनाव आयोग अपने उस पर आ जाए तो ये किसी नेता की बोलती बंद, किसी कोई नेता ये सब बोलेगा ही नहीं। उनको मालूम है कि चुनाव आयोग सेटलमेंट है, वो चार दिन की नोटिस देंगे, होता कुछ नहीं है। एक मरतबा उनकी विधायकी खत्म कीजिए, एक मरतबा उनके एमपी को खत्म कीजिए, जो अपने मुल्क के अंदर इस तरीके की बात करती है उसको आप 20 साल के लिए डिस्क्वालीफाइड कर दीजिए। अभी देखिए एक भी नहीं बोलेगा, एक भी नहीं बोलेगा। और योगी आदित्यनाथ क्या बोलेंगे, पार्लियामेंट में रोए थे पुलिस की कहानी बता के कि मैं अगर यूपी चले जाऊंगा तो मेरा इनकाउंटर हो जाएगा। आज उनके हाथ में हुकूमत है, जो जुल्म करना है कर ले, लेकिन जुल्म ज़्यादा दिन नहीं चलता है।
अच्छा, जिस तरह से महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र में जो है अब दिल्ली के ही तर्ज पर जो है लगातार यहाँ पर प्रोटेस्ट हो रहा है। मुंबई बाग हो गया, मुंब्रा में शाहीन बाग हो गया, भिवंडी, कल्याण, तलोजा साइड, खारघर में हो गया, ऐसा तमाम जो है महिलाएं जो है प्रोटेस्ट कर रही हैं और इनकी उम्मीदें जो है उद्धव ठाकरे जी से लगी हुई हैं कि ये जो है ये कानून महाराष्ट्र में नहीं लगने देंगी। तो ऐसे में आप एनसीपी के महाराष्ट्र सचिव हैं, प्रदेश सचिव हैं, एनसीपी कांग्रेस शिवसेना की जो सरकार है, तो क्या इस पर इस कानून को महाराष्ट्र में ना लागू करने के लिए आप लोगों की सरकार क्या कदम उठा रही है?
हमारी सरकार इस पे बात कर रही है, कोalition गवर्नमेंट है। उद्धव ठाकरे का बयान एक क्लियर आ गया कि महाराष्ट्र में ये लागू नहीं होने देंगे, लेकिन इस पे भी चर्चा चल रही है। सेशन खत्म होने के बाद पवार साहब
नहीं, लेकिन जो, जो सामना में आया है कि मतलब वो CAA के समर्थन में है लेकिन एनआरसी के खिलाफ,
एनआरसी के खिलाफ है, लेकिन अभी इस पर पवार साहब जो है सेशन चल रहा है पार्लियामेंट का, इसके बाद पवार साहब आने के बाद जो हमारी तीनों दल की बैठक है उसके अंदर ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि इस पे क्या डिसीजन लेगी महाराष्ट्र सरकार। ये अभी उनका विचार है क्योंकि मुख्यमंत्री वो हैं।
तो ये थे सैयद अली अशरफ भाई साहब जी, जो एनसीपी पार्टी से महाराष्ट्र प्रदेश सचिव हैं और जिस तरह से महाराष्ट्र की तमाम महिलाएं जो प्रोटेस्ट कर रही हैं उनकी उम्मीदें कहीं ना कहीं जो है सीएम उद्धव ठाकरे से लगी हुई है कि वो महाराष्ट्र में जो है CAA कानून को लागू नहीं करने देंगे। जिस तरह से और भी जो राज्य हैं उन्होंने इस कानून का जो है बायकाट किया है, इस कानून को वहाँ लागू नहीं होने दिया है, उसी तरह से महाराष्ट्र में भी उम्मीद जताई जा रही है कि शिवसेना और एनसीपी कांग्रेस की जो सरकार है ये इस कानून को महाराष्ट्र में लागू नहीं करेगी। कैमरामैन रहमान के साथ Islamuddin khan, Prahar Times, Mumbra. ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।